हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रक नंबर 56 जो कि class 9 के लिए विषय आपका विज्ञान है। डेट है इसकी 28 दिसंबर 2021। आप अपना नाम और अपने कक्षाध्यापक का नाम लिखेंगे। आज हम अपना चैप्टर है परमाणु तथा अणु, जिसमें हम मोल संकल्पना के बारे में पढ़ेंगे। ज्ञान जब हम एक तत्व या यौगिक में पदार्थ की मात्रा कैसे ज्ञात कर सकते हैं, तो जिज्ञासा दी कहती है कि रासायनिक अभिक्रिया समीकरण में उसमें भाग लेने वाले परमाणु या अणुओं की संख्या जब सीधे ज्ञात की जा सकती है, इसलिए पदार्थ की मात्राओं का ज्ञान भी उसके परमाणु अथवा अणुओं की संख्या के आधार पर किया जाता है। अब मोल एक ऐसा ही मात्रक होता है, इकाई होती है, वो प्रस्तावित की गई है। मोल, एक मोल हमारा six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री कण होते हैं। ये संख्या आवोगाद्रो स्थिरांक यानी संख्या कहलाती है। किसी एक परमाणु, अणु या आयन अथवा कणों का एक मोल में मात्राओं की वह संख्या जो ग्राम में उसके परमाणु अणु द्रव्यमान के बराबर होती है। जैसे एक मोल हाइड्रोजन में हाइड्रोजन के जो परमाणु है वो इतने ही रहेंगे और उसका द्रव्यमान एक यू या एक ग्राम है। अब मोल संकल्पना में क्या है, एक पदार्थ का मोल six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री कण संख्या में है। अब जैसे एक मोल हमारा परमाणु ये होता है, वैसे ही एक मोल अणु भी हमारा यही होगा। किसी पदार्थ के एक मोल का द्रव्यमान सदैव निश्चित होता है। किसी पदार्थ का एक मोल का द्रव्यमान उसके सापेक्ष परमाणु और अणु द्रव्यमान के बराबर होता है। एक मोल परमाणु का द्रव्यमान उसके ग्राम से परमाणु द्रव्यमान के बराबर होगा। जैसे अगर हम ले लें एक मोल ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन के पार्ट अणु जो होंगे वो इतने ही होंगे, पर उनका द्रव्यमान क्या है, सिक्सटीन इंटू टू, यानी कि ऑक्सीजन दो है ना, तो सिक्सटीन इंटू टू करेंगे तो बत्तीस, बत्तीस यू या बत्तीस ग्राम। अगर हम उदाहरण देखें तो आठ ग्राम हीलियम में परमाणुओं की संख्या, तो हीलियम का परमाणु द्रव्यमान फोर यू होता है और एक मोल हीलियम क्या आ जाएगा फोर ग्राम, और हीलियम का परमाणु द्रव्य ग्राम में। एक मोल हीलियम यानी हीलियम और ये उसका परमाणु संख्या इतनी होती है। फोर ग्राम हीलियम यानी फोर ग्राम को अगर हम डबल करें तो ये हमारा हीलियम में इसमें दो दे रखे हैं तो, तो एट ग्राम हीलियम हो जाएगा। अब एट ग्राम हीलियम में और ये नंबर दे रखा है, इसे हम फोर से डिवाइड कर मल्टीप्लाई करेंगे और एट से डिवाइड कर देंगे तो फोर वन ज़ा फोर और फोर टू ज़ा एट, एंड ये मल्टीप्लाई करने पर हमारा twelve point zero four four into ten की पावर ट्वेंटी थ्री आंसर परमाणु हो जाएगा। अब उदाहरण दो है, zero point five mole nitrogen gas का द्रव्यमान, तो नाइट्रोजन गैस का द्रव्यमान कितना होता है, फोर्टीन यू होता है।
ऐसी नाइट्रोजन गैस के अणु का द्रव्यमान क्या होगा? नाइट्रोजन है, यानी नाइट्रोजन प्लस नाइट्रोजन नाइट्रोजन बनेगा। तो फोर्टीन इंटू टू यानी नाइट्रोजन दो है, यानी ट्वेंटी एट ही हो जाएगा। अब एक मोल एन नाइट्रोजन में अणुओं का द्रव्यमान अट्ठाईस ग्राम है और ज़ीरो पॉइंट फाइव मोल नाइट्रोजन का द्रव्यमान हमारा चौदह ग्राम हो जाएगा। अब स्वयं को जांचिए। पहला प्रश्न है, एक मोल पदार्थ की परिभाषा लिखिए। तो आप इसका आंसर करेंगे, आ, किसी पदार्थ में परमाणु, अणु, आयन की संख्या को बताने के लिए मोल का प्रयोग करते हैं। किसी पदार्थ के एक मोल में six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री परमाणु, अणु या आयन होते हैं। दूसरा प्रश्न है, आयोगाद्रो स्थिरांक की मात्रा क्या सम विभिन्न पदार्थों के लिए विभिन्न हो सकती है, समझाइए। तो आयोगाद्रो सिद्धांत या स्थिरांक एक निश्चित मान है। किसी पदार्थ के एक मोल में six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री परमाणु अणु होते हैं, तो ये संख्या समान रहती है। एक मोल कार्बन डाइऑक्साइड में भी ये संख्या समान रहेगी, एक मोल वाटर में भी ये संख्या समान रहेगी। तीसरा प्रश्न है, चौबीस ग्राम हीलियम में परमाणुओं की संख्या का परिकलन कीजिए। तो आप इसका आंसर करेंगे। तो हम इसे फॉर्मूले के लिए साथ करेंगे। मोल हमारा एन, मोल निकालने के लिए एन बोलते हैं हम, इक्वल में डब्ल्यू अपॉन में एन। तो mole is equal to N upon में एन, ए हमारा ये फर्स्ट इक्वेशन एंड ये हमारा सेकंड हो जाएगा। डब्ल्यू अपॉन में एम ये फर्स्ट है, इक्वल में हम रखेंगे एन अपॉन में एन, ये सेकंड हो जाएगा। जिसमें डब्ल्यू हमारा ट्वेंटी फोर ग्राम है, एम हमारा फोर ग्राम है, एन एन ए हमारा six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री है और एन हमें निकालना है। तो एन निकालने के लिए हम फॉर्मूले को ऐसे भी लिख सकते हैं, W into N A upon में M. W twenty four, N A six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री और एम फोर, फोर वन ज़ा फोर, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स को six point zero two two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो thirty six point one three two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री हमारा आंसर आ जाएगा। अब डब्लू का मतलब होता है पदार्थ का द्रव्यमान, एम का मतलब होता है पदार्थ का परमाणु अणु द्रव्यमान, या हम इसे अव्यमान भी कहते हैं, और एन हमारा परमाणुओं की संख्या और एन एम हमारा, या एन ही कहे तो आयोगाद्रो स्थिरांक। तो आप इसे कर लेंगे। नेक्स्ट है question number fourth, zero point five nitrogen परमाणु का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। तो आपको ज़ीरो पॉइंट फाइव नाइट्रोजन का द्रव्यमान तो हमने अभी यही निकाला था, तो चलिए करते हैं इसका आंसर। तो आप इसका आंसर करेंगे zero point four five mole nitrogen यानी परमाणु का द्रव्यमान लिखेंगे। नाइट्रोजन का क्या होता है, फोर्टीन होता है। फॉर्मूला लिखेंगे N is equal to W upon में एम। तो हमारा वही फॉर्मूला हो जाएगा डब्ल्यू into equal to N into M. तो डब्लू हमें निकालना है, तो एन क्या दे रखा है ज़ीरो पॉइंट फाइव और एम हमारा फोर्टीन है, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन आ जाएगा। तो डब्लू क्या हमारा सेवन आ जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, थर्टी सिक्स ग्राम जल है, एच टू ओ में मोलों की संख्या का परिकलन कीजिए। तो आप देखिए वही होगा, अगर हम निकालें तो एच टू ओ यानी टू इंटू एच प्लस में वन इंटू ज़ीरो प्लस इक्वल में हमारा आ जाएगा। तो हमारा अठारह ग्राम जो है वो एच टू ओ में आता है। इक्वल में हमारा थर्टी सिक्स ग्राम है, डब्लू जो है हमारा थर्टी सिक्स ग्राम हो जाएगा। एन निकालने के लिए डब्लू अपॉन में एम, एन हमारा थर्टी सिक्स अपॉन में वन यानी दो मोल के बराबर हो जाएगा। आप इसे कर लेंगे। आज की जो आपकी वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से वर्कशीट समझ आ गई होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching video, bye bye guys.